हेलो स्टूडेंट्स, आज हम क्लास फाइव हिंदी का rimjhim का उसका अभ्यास पुस्तिका, उसका चैप्टर छः चिट्ठी का सफ़र का क्वेश्चन आंसर शुरू करेंगे, ठीक है? तो शुरू करते हैं। देखो, ये पहला दिया है सब पिटारा। निम्नलिखित शब्दों के अर्थ लिखिए। देखो, ये भौगोल भौगोलिक मतलब भूगोल संबंधी, निरंतर मतलब लगातार, प्रशिक्षित मतलब शिक्षा देना, गंतव्य मतलब लक्ष्य स्थल, संदेशवाहक का अर्थ है संदेश पहुँचाने वाला, प्रवासी का मतलब है परदेश में रहने वाला। नेक्स्ट है हमारा देखो पाठ बोध, उसमें दिया गया है फर्स्ट नंबर, निम्नलिखित शब्दों को उचित स्थान पर लिखिए। यहाँ पे दिया गया है, देखो हमारे ऑप्शन में दिया गया है जो फिर गांव, पिन कोड कहते हैं, गली मोहल्ले का नाम, कस्बे, फिर गांव, शहर के जिस हिस्से में है उसका नाम, शहर का नाम। तो यहाँ पे जो दिया गया है, नीचे दिया गया है, उसमें तुमको ये सब उसके इकाई से भरना है। देखो, छोटी से बड़ी भौगोलिक इकाई का मतलब यह हुआ कि घर के नंबर के बाद क्या आता है, गली मोहल्ले का नाम, फिर गांव, फिर कस्बे, शहर के जिस हिस्से में रहे में है उसका नाम, फिर गांव या शहर का नाम। शहर के नाम के बाद लिखे अंकों को पिन कोड कहते हैं। ओके, नंबर टू, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए। क, पिन कोड की शुरुआत कब हुई? आंसर होगा 15 अगस्त 1972 को। ख, पिन शब्द का क्या तात्पर्य है, उसका मतलब क्या है? और उसका आंसर होगा पोस्टल इंडेक्स नंबर। ग, बहुत पुराने समय में संदेश किसके द्वारा भेजे जाते थे? आंसर लिखो कबूतरों और हरकारों। घ, जम्मू कश्मीर के लद्दाख खंड डाक के डाक कौन पहुंचाता है? आंसर होगा हरकार। व, डाक विभाग क्या क्या लोगों तक पहुंचा रहा है? आंसर होगा चिट्ठी पार्सल। च, कबूतर की कौन सी प्रजाति को डाक संदेश भेजने के काम में लगाया जाता है? आंसर होगा गिरहवाज या हुमर। हो गया। नंबर थ्री, अब देखो निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए। उसमें क है, प्राचीन समय में पत्र कैसे पहुंचाए जाते थे?
आंसर लिखो, प्राचीन समय में कबूतरों और हरकारों के द्वारा पत्र पहुँचाए जाते थे। ख, पत्र भेजते समय किन किन बातों का ख्याल रखना चाहिए? लिखो, पत्र भेजते समय सही पते और पिन कोड पर ध्यान रखना चाहिए। ग, पिन कोड की शुरुआत कब हुई और क्यों? लिखो, पिन कोड की शुरुआत 15 अगस्त उन्नीस सौ बहत्तर मतलब 15 अगस्त 1972 को हुई, क्योंकि पते के बाद पिन कोड लिखने से गंतव्य स्थान का पता लगाने में डाक छांटने वाले कर्मचारियों को मदद मिलती और मिलती है और पत्र जल्दी पहुंच जाता है। घ, उड़ीसा पुलिस संदेश पहुंचाने के लिए किसका इस्तेमाल करती है? उड़ीसा पुलिस संदेश पहुंचाने के लिए हुमर कबूतर का इस्तेमाल करती है। हो गया। नेक्स्ट है हमारा क्या? व्याकरण बोध। देखो फर्स्ट नंबर है विलोम शब्द लिखिए। तो क सही का विलोम शब्द होगा गलत, ख जल्दी का विलोम शब्द धीरे, ग दुर्गम का सुगम, घ प्रश्न का विलोम शब्द उत्तर, घ हो गया व छोटी का बड़ी, च पुराना का नया। हो गया। अब नंबर दो देखो, वर्ण विच्छेद कीजिए। क में दिया है महात्मा दिया है, तो उसका आंसर लिखो म प्लस अ प्लस ह प्लस आ प्लस त प्लस म प्लस आ। ख भौगोलिक का भ प्लस ओ प्लस ग प्लस ओ गो हो गया, प्लस ल प्लस ई ली, अ प्लस क प्लस अ भौगोलिक। ग पिन कोड प प्लस ई न प्लस अ क प्लस ओ फिर ड प्लस अ। घ कर्मचारी क प्लस अ र प्लस म प्लस अ कर्म प्लस च प्लस आ प्लस र प्लस ई। नेक्स्ट है दिए नंबर थ्री, दिए गए उपसर्ग तथा प्रत्ययों में से सही का चुनाव कर शब्द के साथ लगाइए तथा नया शब्द बनाइए। यहाँ पे दिया गया है देखो नीर, ईत, इत, ईख, दूर, पूर्ण, अन दिया गया है, तो उसको हमको इसमें भरना है और फिर नया शब्द बना के लिखना है। ठीक है, पहले देखो का का भर दिया है, यहाँ पे हम जो ब्लैंक्स में क्या लिखे, ब्लैंक में लिखेंगे नीर। नीर प्लस भर होगा निर्भर। ख भूगोल प्लस इक भौगोलिक। ग दूर प्लस गम दुर्गम। घ महत्व प्लस पूर्ण महत्वपूर्ण। न सीमा प्लस इत सीमित। च अन प्लस होनी अनहोनी। हो गया। अभी नंबर फोर, पाठ में से अंग्रेजी शब्द चुनकर लिखिए। यहाँ पे जो हम पढ़े पाठ में उसमें कुछ अंग्रेजी शब्द है, इंग्लिश वर्ड है, उसको हिंदी में है, उसको हमको यहाँ पे भरना है, क्या क्या है यूज़ किया है हमने। तो देखो pin code, directory, telephone, money order, email, kilometre, postal, letter box, meal. हो गया। नेक्स्ट है हमारा रचनात्मक कार्य। देखो यहाँ पे दिया है, आपको पता ही होगा कि पोस्ट बॉक्स चार रंग के होते हैं। पता करके लिखिए कि वे रंग कौन-कौन से हैं। अलग-अलग रंग के पोस्ट बॉक्स में कौन-कौन सी चिट्ठियाँ डाली जाती है। तो यहाँ पे लिख लेना, रंग में लाल, पीला, हरा और नीला। लाल में एक्सप्रेस मेल या फिर एक्सप्रेस पोस्ट जो है वो चिट्ठियाँ जाती है। पीला में लोक मेल, हरा पार्सल और नीला में एयर मेल। अब देखो नेक्स्ट में दिया है, चित्र देखकर उसके नीचे दिए गए स्थानों पर वाक्य लिखिए। इसमें इससे आपको पता चल जाएगा कि चिट्ठी अपना सफ़र कैसे तय करती है। तो देखो बच्चों, ये है फर्स्ट जो पिक्चर दिया है उसमें दिया है, देखो एक क्या है यहाँ पे, एक बच्चा पोस्ट ऑफिस से पोस्ट कार्ड खरीदा, हो गया। फिर दूसरे में है वो अपने दोस्तों दोस्त के पास चिट्ठी लिखा। फिर तीन में वो देखो चिट्ठी को लेकर पोस्ट बॉक्स में डाल दिया। फिर चार में जो पोस्टमैन होता है वो सब सारी चिट्ठियाँ निकालता है, तो चिट पोस्टमैन बॉक्स से सारा चिट्ठी निकाला। देखो पाँच में है पोस्टमैन ने उसे पोस्ट ऑफिस में लाकर सील मारा, जो सील पड़ता है। तो फिर छः में देखो उसे हवाई जहाज़ या ट्रेन से भेज भेजा गया। और जो लास्ट है सात को देखो वहाँ के पोस्ट ऑफिस से फिर पोस्टमैन उसके दोस्त के घर पहुँचा दिया। हो गया। तो ये तुमको पता चल गया चिट्ठी का कैसे, चिट्ठी का सफ़र कैसा होता है। तो ये हो गया हमारा चैप्टर सिक्स चिट्ठी का सफ़र का क्वेश्चन आंसर।